जहिन दोस्तों स्वागत है आप लोगों का इस वीडियो में और आज की वीडियो में हम UPPCS ROARO का जो आपका एक्जाम होता है समीच्छा दिकारी सहाइक समीच्छा दिकारी इसके syllabus को देखेंगे कि इसका syllabus क्या है इसका pattern क्या है कितने paper होते हैं तो सारी जानकारी इस वीडियो में हम देखेंगे तो आईए सीधे start करते हैं वीडियो को तो syllabus यहां पर आप देख सकते हैं कि पहले आपका पिरारंबिक परिच्छा होती है पिरारंबिक परिच्छा में आपके दो paper हैं एक सामान्य अध्यन और दूसरा है सामान्य हिंदी दोनों में ही बस्तुनिष्ट यानि objective टाइप यानि बहुपेकल्पिय पिरसंद पूछे जाते हैं तो पिरारंबिक परिच्छा में सामान्य अध्यन में क्या-क्या कौन-कौन से subject से question पूछे जाते हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे पहले सामान्य विज्ञान उसके बाद भारत का इतिहास भारतिय राश्टी आन्दोरन भारतिय राज्य तंत्र अर्थ विवस्ता आवं संस्कृति भारतिय किरसी बाड़ेजी आवं व्यापार जनसंख्या परियावरण आवं नगरी करण ये भारतिय परिपेच्छ म विस्व भूगोल तथा भारत का भूगोल और प्राकृतिक संसाधन अधुनातर राश्टिय तथा अंतर राश्टिय महत्कून गटना किरम यानि करंट अफेर्स पूछा जाता है और आगे देख सकते हैं सामान्य बौद्धिक चमता यानि रीजिनिंग बगएरा और उत्त दूसरा पेपर आप देख सकते हैं कि सामान हिंदी का पेपर होता है और इसमें सामान सब्धिज्यान अबम ब्याकरण यह अब्जेक्टिव टाइप का होता है और इसमें बता दें कि जो पहला पेपर आपका होगा सामान अध्यन का एक सो चालिस पूड़ांक और एक सो चा तो आगे देख सकते हैं कि इसमें बिलेम सब्ध होगे कितने दस सब्ध बिलों दस सब्ध होगे और बार कैवम बरतनी से यह 10 सब्ध अनेक सब्धों के लिए एक सब्ध यह भी दस होंगे तस्समतद्वाप यह भी दस, विसेश यो विसेशण 10, पर्यावाची 10 यानि यह का प्रारंबिक परिछ्च पत्रकिन हे आगे देखते हैं मुक्त करिष्च का प्रेश्च प्रिच्छ पहर्वन कि में एक्जाम्ब एन एवलत्थ। यहां पर पहला आपका यह सामान्य अध्यन objective टाइप पेपर होगा 120 प्रेशन होगे 120 नमबर के और समय इसके लिए 2 गंटे होगा दूसरा पेपर आपका है सामान हिंदी आपम आलेखन इसमें खंड एक से ये subjective टाइप का होगा ये आपको एक गध्यांस का सीर्षक दिया होगा और उसका सारेंस 3 पिलस 6 पिलस 12 वरावर 21 नमबर का इसका पुड़ांग पूरे पेपर का होगा 120 नमबर का और ये 21 नमबर का कोश्चन होगा आगे देखते हैं आगे अगला कोश्चन दो आपके सामने है कि किसी दिये हुए सरकारी पत्र का सारणी रूप में सार लेखन आपको एक पत्र दिया होगा सरकारी पत्र उसका सार लेखन आपको देना है ये पंदरांग का है और पत्रा चार है सास की या अद्र सास की ये पत्र कारियाले या आदेश ग्याब या परित पत्र तो इस पर आपको लिखना होगा एक लेटर 24 नंबर का है देख सकते हैं नेख्ट है कि परिवासी सब्दा वाली प्रसाशनिक आपम बाड़िजिक सब्दा वाली होगी आपको अंग्रेजी से हिंदी में ट्रांसलेट करनी है यह दस नंबर के पास सब्द होंगे और हिंदी से अंग्रेजी यह भी पास सब्द दस नंबर के होंगे और मोहाबरे लोकोकतिया होंगी केवल पांच यह दस नंबर की होंगी और कंप्यूटर का भी नालिज आपको होना जाज़िए तो यह एक खंड में खंड एक में पूछे जाएंगे और खंड दो यहां पर देख सकते हैं यह भी आपका सब्जेक्टिव टाइब का होगा सामान सब्द ग्यान एवं ब्याकरण और इसमें देख सकते हैं कि विलोम सब्द यह चे सब्द बारा आंकों के यह पुडान की इसका कितना होगा साथ पूरे खंड का साथ होगा बाक के एवं बरतनी सुद्धी छे बाक के बारा आंक यह सब्द और बारा आंकों के देख सकते हैं तो यह साथ होगे भाई तस्व तद्वब बिसेस और बिसेस बाई सब्द होगे तो इनको आप अच्छे से तयार कर लीजिए और लाश्ट में आप देख सकते हैं कि हिंदी निवन्द का पेपर होगा तीन गंडे का समय होगा आपका 120 नमबर के यह होगा इस पिरसन पत्र के अंतरगत कितने तीन पिरसन होगे पिरते एक पिरसन के एक एक सीरसक काखा काखा चैन करते हुए दी गई सब्द सीमा में कुल तीन निवन्द लिखने होगे आपको को पहला साहित्यों संस्किर्ति सब्द सीमा समाजिक छेत्र और राजनितिक छेत्र इन चेत्रों से आपको 600 सब्दों का निन्द लिखना है चालिस नमबर का इसी पिरकार चालिस चालिस नंबर के तीन निमंद यानि चाहती हैं बारा एक सो बीस नंबर के आपको निमंद लिखना है दूसरा देख सकते हैं कि विज्ञान पर्यावन पिरोद्धोग की आर्थिक छेत्र किरसी व्यापार राष्टिये अमम अंतर राष्टिये घटना किरम प्रयाकृत यानि जो जनरल इस्टडी जो सामान अध्यन के जो विसे हैं उनी से आपसे निमंद पूछा जाएगा तो यह सिलेबस आप लोग उन्हें देख लिया कि प्रिलिम्स में कितने दो पेपर होते हैं और मुख्य परिच्छा में तीन आप देख सकते हैं आपके सामने हैं अब आपको टेलेगराम पे मिल जाएगी और किसी भी डाउट के लिए आप कमेंट करके हमें बता सकते हैं और उमीद करता हूं कि वीडियो आपको अच्छी लगेगी पसंद आएगी वीडियो को लाइक से सब्सक्राइब करें कमेंट करें मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडि